Hi, welcome to my channel. चलिए क्वेश्चन नंबर 11 सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पे बोल रहा है क्या, the parallel sides of our trapezium are 20 centimetre and 10 centimetre. तो पैरेलल साइड्स जो है हमें मिल गया है यहाँ पर ए बी 20 cm और 10 cm. और बोल रहा है क्या, its non parallel sides are both equal each being 13 centimetre. अब कह रहा है कि जो नॉन पैरेलल साइड्स हैं trapezium के, जो कि ए डी और बी सी हैं, ये दोनों इक्वल हैं और 13 cm के बराबर हैं। तो हमने ये भी यहाँ पर नोट कर लिया है। अब कह रहा है कि find the area of the trapezium. अब बोल रहा है कि इसका एरिया निकालिए। तो आप जानते हैं कि एरिया एक trapezium का तभी निकलता है जब हमें हाइट पता हो, है कि नहीं। हाइट मतलब distance between these two parallel lines. तो इसके और इसके बीच में, मतलब ए बी और डी सी के बीच में परपेंडिकुलर डिस्टेंस कितना है ये हमें पता चल जाएगा, तब हम एरिया निकाल पाएंगे। तो हमें वही परपेंडिकुलर डिस्टेंस निकालने के लिए हमें समझना होगा कि कैसे निकालेंगे। ओके, चलिए पहले यहाँ पे फोकस करते हैं और हम पहले निकाल लेते हैं कि कैसे हम निकालेंगे इसका परपेंडिकुलर। ओके, तो हम क्या करेंगे यहाँ पे कि सी से हम एक परपेंडिकुलर पहले ड्रा कर लेते हैं जिसको हमें निकालना है। ओके, तो हम यहाँ पर एक परपेंडिकुलर ड्रा कर रहे हैं, ठीक है। तो आप यहाँ पर कर लीजिएगा इसे। ये हो गया 90 डिग्री एंगल, यहाँ पर ए बी के परपेंडिकुलर है, यहाँ पर सी से यहाँ ड्रा किया गया, तो सी और हम यहाँ पर ले लेते हैं ई, ठीक है। तो ये ई पॉइंट है, राइट। तो सी ई जो है परपेंडिकुलर हो गया ए बी के, और यही सी ई हमें निकालना है जो कि हाइट है। तो इसे हम निकालने के लिए करेंगे क्या, थोड़ा सा एक्स्ट्रा सोचना पड़ेगा हमें यहाँ पे, और वो इस तरीके से सोचना है कि सी से, इस सी वर्टेक्स से, इस सी पॉइंट से हमें एक लाइन ड्रा करनी है या फिर लाइन सेगमेंट ड्रा करना है जो कि पैरेलल होना चाहिए डी ए के, ठीक है। डी ए के पैरेलल सी से हम ऐसे ड्रा करेंगे तो क्या मिलेगा हमें, जैसे कि हम यहाँ पे कर ले रहे हैं। अच्छा, ये थोड़ा सा पैरेलल नहीं दिख रहा, थोड़ा सा और ज़्यादा करना पड़ेगा, पैरेलल होना चाहिए, ठीक है। तो पैरेलल हम यहाँ पे, ये थोड़ा सही लग रहा है। ओके, तो ये हमने पैरेलल ड्रा कर लिया है। एक यहाँ पे नाम, इसको भी पॉइंट का नाम देना पड़ेगा, और ये सी ई हो गया, ई एफ, इसको हम एफ दे सकते हैं, ठीक है। तो अब ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर जो सी एफ हमने ड्रा किया है वो पैरेलल है, पैरेलल ड्रा किया है किसके, डी ए के। यहाँ पर जो डी ए है इसके पैरेलल ड्रा किया गया है सी एफ। ऐसा क्यों किए हम, मतलब आप सोचेंगे ना क्यों किया गया, तो ये सब थोड़ी सी एक्स्ट्रा नॉलेज होती है जो कि आप यदि पहली बार ऐसा समझ रहे होंगे कि क्यों ऐसा ड्रा किया जा रहा है, तो ये सब चीज़ें ड्रा की जाती हैं ताकि हम आगे सॉल्व कर सकें। यही सब छोटे छोटे ट्रिक्स होते हैं जो छुपे हुए होते हैं किसी क्वेश्चन में, जो हमें एब्सोल्युटली जानना चाहिए अच्छे से। तो इसको समझिएगा, थोड़ा सा एक्स्ट्रा ही है, लेकिन आप थोड़ा सा एक्स्ट्रा समझेंगे तो अच्छा रहेगा, है ना। तो समझिए ध्यान से, सी एफ हमने ड्रा किया पैरेलल टू डी ए, वो इसलिए ड्रा किया क्योंकि देखिए ये हमारा ए बी जो है डी सी के पैरेलल तो पहले से ही था, है कि नहीं। ए बी क्या है, डी सी के पैरेलल है, तो दिया ही है। तो यदि ए बी डी सी के पैरेलल है तो ए एफ भी तो पैरेलल होगा डी सी के, है कि नहीं, उसका छोटा पार्ट भी तो पैरेलल होगा डी सी के, ये कॉमन सेंस से हम जान सकते हैं। ओके, और हमने जो ड्रा किया है ये जो लाइन सेगमेंट सी एफ, ये हमने पैरेलल ही ड्रा किया है डी ए के। इसका मतलब कि इस क्वाड्रिलेटरल में ए एफ सी डी में अपोजिट साइड्स पैरेलल हो गए, है कि नहीं। अपोजिट साइड्स यदि पैरेलल हो गए तो इसका मतलब कि ये पैरेललोग्राम है। तो ए एफ सी डी ये जो है क्या है, पैरेललोग्राम है। तो पैरेललोग्राम होने से क्या हो जाएगा कि डी सी का जो लेंथ होगा वही ए एफ का लेंथ होगा, क्योंकि हम जानते हैं कि पैरेललोग्राम में अपोजिट साइड्स जो हैं इक्वल होते हैं। मतलब कि ये जो ए डी जितना है उतना ही सी एफ भी होगा। मीन्स ये थर्टीन हम पता चलेगा कि ये थर्टीन होगा, ये जो है थर्टीन सेंटीमीटर होगा। कौन सा, सी एफ। और ए एफ जो होगा वो टेन सेंटीमीटर होगा, जितना ऊपर है वही टेन सेंटीमीटर यहाँ भी होगा, ठीक है, यहाँ से लेकर के यहाँ तक, राइट। तो ओके, अब ये ट्वेंटी सेंटीमीटर क्या है, ट्वेंटी सेंटीमीटर पूरा कंप्लीट है, ए बी है, ठीक है। तो हमने इसीलिए ड्रा किया ताकि हमें ये मिल जाए और ये मिल जाए कि कितना कितना लेंथ है। तो ये पैरेललोग्राम होने की वजह से ऐसा हुआ, ठीक है। तो ठीक है, हमें ये जो ए एफ मिल गया टेन सेंटीमीटर, तो हमें ये भी मिल जाएगा कि एफ बी कितना होगा, है कि नहीं, यहाँ से लेकर के और यहाँ तक कितना होगा। क्या करेंगे, ट्वेंटी सेंटीमीटर में सीधे टेन सेंटीमीटर माइनस कर दें, मीन्स ए एफ जितना है उसमें से वो घटा दें हम ए बी में से, तो नहीं मिल जाएगा ट्वेंटी, ये, ये मिल जाएगा, एफ बी मिल जाएगा, ठीक है। तो हमें एफ बी निकालना ही पड़ेगा, और एफ बी यदि निकालेंगे तो ट्वेंटी माइनस टेन करना पड़ेगा, जो कि टेन आएगा, है ना। तो एफ बी कितना हो जाएगा, टेन सेंटीमीटर, राइट। तो हम ये मिटा देते हैं, खैर हम समझा रहे हैं यहाँ पर। तो आप देख पा रहे हैं कि एफ बी निकल गया है। आपको हर हाल में एफ बी निकालना ही पड़ेगा ऐसे क्वेश्चन में। ये जो क्वेश्चन नंबर इलेवन है और क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, इन दोनों में आपको इस तरह से कर करके पैरेलल ड्रा करके आपको ये एफ बी निकालना ही है। तो हमने निकाल लिया एफ बी यहाँ पर टेन सेंटीमीटर, राइट। तो टेन सेंटीमीटर निकाल लिया है। अब यहाँ पर हमें इस ट्रायंगल पे फोकस करना है, क्योंकि हमें ये हाइट निकालनी है। ये हाइट निकालने के लिए हमें जो भी करना पड़ेगा हमें करना ही होगा। तो देखिए अब यहाँ पर टेन सेंटीमीटर एफ बी निकल गया। अब हमें देखना है कि सी एफ बी, या फिर बी सी एफ जो ट्रेंगल है ये आइसोसेलेस ट्रायंगल है। कैसे पता? क्योंकि इसके दो साइड्स इक्वल हैं। देखिए सी एफ और सी बी ये दोनों क्या है, थर्टीन थर्टीन सेंटीमीटर है, है कि नहीं? तो दोनों थर्टीन है तो मतलब कि, अ, ये दो साइड्स यदि इक्वल होते हैं किसी भी ट्रायंगल में तो उसको बोलते हैं हम लोग आइसोसेलेस ट्रायंगल। यदि आइसोसेलेस ट्रायंगल है तो एक और बात हम लोग पढ़े हुए हैं कि यदि आइसोसेलेस ट्रायंगल में यदि हम ऊपर वाले वर्टेक्स से परपेंडिकुलर ड्रा करते हैं अपोजिट साइड पर तो वो इस एंगल को भी बाइसेक्ट करता है और इस साइड को भी बाइसेक्ट करता है, मीन्स एफ बी को भी बाइसेक्ट करेगा सी ई। ऐसा हम जानते हैं आइसोसेलेस ट्रायंगल में होता है। जैसे हम यहाँ पर एक और फिगर बना करके आप दिखाएं, तो मान लीजिए कि आइसोसेलेस ट्रायंगल है, यदि इस वर्टेक्स से मतलब ये मान लीजिए कि ये वाला साइड इस साइड के इक्वल है और इस वर्टेक्स से हम यदि परपेंडिकुलर बाइसेक्टर खींचें, परपेंडिकुलरली यहाँ पर ड्रा करें, तो ये क्या करेगा कि इस अपोजिट साइड को, इस साइड को दो इक्वल भागों में डिवाइड कर देगा। वही यहाँ पर भी हो रहा है क्योंकि ये दोनों जो है इक्वल है, सी एफ और सी बी। ओके, तो यदि आप ये समझ गए हैं कि आइसोसेलेस ट्रायंगल है तो इसमें जो ये सी ई ड्रा किया गया है वो एफ बी को दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर रहा है। इसका मतलब कि एफ ई और ई बी ये जो लाइन सेगमेंट्स हैं ये दोनों इक्वल होंगे। इतना क्लियर हो गया। तो एफ ई और ये ई बी यदि इक्वल होंगे, इसका मतलब कि टोटल यदि टेन सेंटीमीटर है तो एफ ई पाँच सेंटीमीटर होगा और ई बी भी फाइव सेंटीमीटर होगा, राइट। तो हमें मिल गया कि ये फाइव सेंटीमीटर है और ये भी फाइव सेंटीमीटर है। क्लियर? यही मेन फाइंड करना है इस क्वेश्चन में। जब भी ये नॉन पैरेलल साइड्स इक्वल दे दे तो आपको इतना फाइंड करने के बाद आसानी से मिल जाएगा कि हाइट कैसे होगा। देखिए अब यहाँ पर हाइट हमें निकालना है सी ई, हमें मिल गया कि ई बी जो है फाइव सेंटीमीटर है और ये भी मिल गया कि बी सी कितना है, थर्टीन सेंटीमीटर है। अभी बताइए ये एक्चुअली ये कौन सा ट्रायंगल है? ये राइट एंगल ट्रायंगल है। कौन सा? सी ई बी। तो सी ई बी जो है राइट एंगल ट्रायंगल है और इसमें हमें मिल गया है दो साइड्स का लेंथ, मीन्स ये हाइपोटेनस है, ये सी बी, सी बी मिल गया है और ये बेस मिल गया हमें ई बी, लेकिन बस परपेंडिकुलर नहीं मिला है। तो हम जानते हैं कि, अ, किसी भी राइट एंगल ट्रायंगल में हाइपोटेनस का square means B C, B C का स्क्वायर, हाइपोटेनस क्या है यहाँ पे बी सी है ना, यही हाइपोटेनस बी सी है, तो बी सी का स्क्वायर ये बराबर होता है बेस के स्क्वायर, मतलब बेस क्या होगा बी ई का स्क्वायर प्लस हाइप, ये जो हाइट है मीन्स जो परपेंडिकुलर है उसका स्क्वायर का सम के बराबर होता है अकॉर्डिंग टू पाइथागोरस थ्योरम, है कि नहीं, आप जानते हैं ये। तो इसी फार्मूले का यूज करके हम सीई निकालेंगे, ये वाला पार्ट हम निकालेंगे। क्यों? क्योंकि ये दोनों पता हमें है। कैसे पता? तो बीसी कितना है, देखिए यहाँ पर बीसी है आपका थर्टीन सेंटीमीटर, तो हम यहाँ पर लिख लेंगे थर्टीन, थर्टीन का स्क्वायर, और बीई देखिए कितना है, यहाँ पर हमने फाइंड किया था फाइव सेंटीमीटर, तो हम यहाँ पर लिख लेंगे फाइव का स्क्वायर प्लस सी कितना है वही तो निकालना ही है हमें, तो सी स्क्वायर ऐसे रहने दीजिए। अब यहाँ पर हम फाइंड कर लेते हैं, तो फाइव स्क्वायर इसे हटा देंगे तो कितना मिलेगा, देखिए थर्टीन का स्क्वायर कितना होगा, खैर हमें यहाँ पर वैसे रखेंगे तो हम सही रहेगा। Thirteen square minus five square is equal to C E का स्क्वायर, राइट। तो हम यहाँ पर A square minus B square का फॉर्मूला लगा देंगे, क्योंकि देखिए A square minus B square है यहाँ पे, तो A square minus B square formula लगेगा तो क्या मिलेगा, थर्टीन माइनस फाइव, फिर मिलेगा thirteen plus five equal to यहाँ मिल जाएगा सी ई का स्क्वायर, है कि नहीं। A square minus B square है तो हम वही फॉर्मूला लगाएंगे। अभी क्या थर्टीन माइनस फाइव क्या हो जाएगा, थर्टीन में से फाइव माइनस करेंगे तो एट आ जाएगा, right, into thirteen plus five करेंगे तो एटीन हो जाएगा, तो इक्वल टू सी ई। अब हमें निकालना है सी का स्क्वायर, हमें निकालना है सी ई, तो हम क्या करेंगे कि यहाँ पर स्क्वायर रूट लेंगे बोथ साइड्स में। तो एक्चुअली हम यहाँ पर निकाल लेते हैं, तो सी ई, अब यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, इसके बाद हम डायरेक्ट यहाँ पे आ रहे हैं, तो सी ई यदि निकालेंगे, यही हमारी हाइट है, यही निकालने के लिए सारा हम कुछ ये सारा कंस्ट्रक्शन सब कुछ किए हैं। तो सी ई निकालेंगे तो अंडर रूट में चला जाएगा इसके आगे वाला, मतलब एट इंटू एटीन, और एट को हम फैक्टराइज कर देते हैं तो मिलेगा हमें two into two into two into eighteen को भी फैक्टराइज कर देंगे तो मिलेगा हमें टू इंटू एटीन कर रहे हैं तो two into three into three मिलेगा, two into three into three ऐसा मिलेगा। अब हम स्क्वायर रूट से बाहर निकालना चाहते हैं तो दो दो का पेयर बना करके निकालते हैं, तो इसका एक पेयर निकल जाएगा, इसका एक पेयर निकल जाएगा, इसका एक पेयर निकल जाएगा। तो हम टू को बाहर निकाल सकते हैं, इन दोनों को पेयर में से एक बाहर निकाल सकते हैं टू, इन दोनों के पेयर में से टू बाहर निकाल सकते हैं, और इन तीन के दो पेयर हैं हमारे पास, दोनों पेयर में से एक पेयर, एक जो है नंबर निकाल सकते हैं। टू जब फोर, फोर थ्री जब ट्वेल्व, मीन्स सी ई जो होगा, जो सी ई होगा वो कितना होगा, ट्वेल्व होगा, मीन्स ट्वेल्व सेंटीमीटर हमें हाइट मिल गई। तो अब हम यहाँ पर एरिया निकाल लेंगे क्योंकि हमें अब हाइट मिल चुकी है सी ई, ओके। तो sum of parallel sides into height, तो सम ऑफ पैरेलल साइड्स क्या हो जाएंगे आपको पता ही है, A B plus D C. तो A B plus D C divide by height कितना है सी ई, जो हमने यहाँ पे अभी किया था, तो यहाँ पे हो जाएगा one by two into sum of A B plus D C क्या है, ये पूरा ए बी कितना है ट्वेंटी सेंटीमीटर और डी सी कितना है टेन सेंटीमीटर, तो ट्वेंटी प्लस टेन हो जाएगा ये, twenty plus ten into C E कितना निकाले हमने, बारह निकाला ट्वेल्व, और सबका सबका यूनिट जो है सेंटीमीटर में है तो कोई दिक्कत नहीं है, ट्वेंटी का टू वन जा टू और यहाँ पे हो जाएगा टू सिक्स जा ट्वेल्व। अब यहाँ पे देखिए ट्वेंटी और टेन कितना हो जाएगा, थर्टी हो जाएगा, thirty into six, six three जा eighteen, one eight zero, one hundred eighty क्या हो जाएगा सेंटीमीटर स्क्वायर। यही आपकी एरिया होगी इस trapezium की। देखिए मैंने यहाँ पर विधिवत लिखा नहीं है, इसका मतलब ये मत समझिएगा कि आपको आ, मैंने, मैंने इसलिए किया है क्योंकि आ, आपको समझ में आए।